So hello guys, welcome to the cricket super fans. दोस्तों ICC World Cup 2019 जो कि 30 मई से स्टार्ट होगा इंग्लैंड में, लेकिन उससे पहले ही सभी टीम खेल रही है प्रैक्टिस मैच यानी कि वार्म अप मैच। तो वहीं भारतीय टीम भी अपने दूसरा और आखिरी वार्म अप मैच खेलेगी बांग्लादेश के खिलाफ, जो कि इंडिया वर्सेस बांग्लादेश के बीच यह वार्म अप मैच 28 मई 2019 को खेला जाएगा। तो आज हम इस वीडियो में इसके Playing 11 के बारे में बात करने वाले हैं कि वो कौन कौन से भारतीय टीम के 11 खिलाड़ी खेलेंगे बांग्लादेश के खिलाफ इस मुकाबले में, और साथ ही साथ आपको बताएंगे कि ये मैच कब और कहां और कौन से स्टेडियम में खेला जाएगा और ये मैच कितने बजे से स्टार्ट होगा। दोस्तों पूरी जानकारी मिलेगी इस वीडियो में, तो शुरू से लेकर लास्ट तक पूरी वीडियो देखते रहें। दोस्तों अगर हम बात करें तो भारतीय टीम का दूसरा और आखिरी वार्म अप मैच जो कि बांग्लादेश के खिलाफ खेला जाएगा, जो कि इंडिया वर्सेस बांग्लादेश के बीच ये वार्म अप मैच 28 मई 2019 ट्यूसडे को खेला जाएगा कार्डिफ के सूफिया गार्डन्स स्टेडियम में, और ये मैच शाम को 3 बजे से स्टार्ट होगा यानी कि 3 PM से। दोस्तों यह मुकाबला काफी टक्कर, काफी रोमांचक का होने वाला है, क्योंकि भारतीय टीम इससे पहले अपना पहला वार्म अप मैच हार कर आई है और इस मैच में जबरदस्त वापसी करके World Cup 2019 में एक अच्छी शुरुआत करना चाहेगी भारतीय टीम। तो वहीं बांग्लादेश की टीम भी इस मैच में अपनी जबरदस्त टीम उतारकर टीम इंडिया को हराकर अपने हौसले काफी ज्यादा बुलंद करना चाहेगी। तो गाइस अब बिना देरी के चलिए बात करते हैं इस मैच की Playing 11 के बारे में। तो वीडियो में स्टार्ट करने से पहले इस वीडियो के स्पॉन्सर किया है Nostra Pro App ने, जो कि कमाल का ऐप है, पावर्ड बाय PayTM। आप सभी लोग बड़े ही आसानी से पैसे कमा सकते हैं कुछ इसी सिंपल क्वेश्चन के जवाब देकर, जैसे कि कौन सी टीम जीतेगी यह मैच, कौन सी टीम हारेगी यह मैच और कौन सी टीम कितना ज्यादा रन स्कोर करेगी। तो अभी इस ऐप को डाउनलोड करिए, जो कि लिंक डिस्क्रिप्शन में मौजूद है। डाउनलोड करते ही आपको ऑलरेडी 100 रुपये बोनस में मिल जाएंगे। अब दोस्तों बिना देरी के चलिए बात कर लेते हैं भारतीय टीम की Playing 11 के बारे में बांग्लादेश के खिलाफ इस मैच के लिए। तो गाइस मैं आपको बता दूं कि वार्म अप मैच में कोई भी Playing 11 नहीं होती है, यानी कि 15 के 15 खिलाड़ी खेलते हैं इस मैच में। लेकिन शर्त यह है कि इसमें सभी मैचों की तरह सिर्फ 11 ही बल्लेबाज बैटिंग कर सकते हैं, चाहे वो कोई भी बल्लेबाज हो। तो वहीं गेंदबाजी में भी 7, 8, 9 जितने भी गेंदबाज यूज कर सकते हैं हर एक टीम। तो गाइस अब चलिए बात करते हैं सबसे पहले उन खिलाड़ियों के बारे में जो भारतीय टीम की तरफ से बल्लेबाजी करेंगे इस मैच में। तो सलामी जोड़ी के तौर पर नंबर 1 पर होंगे रोहित शर्मा, तो इसके बाद नंबर 2 पर होंगे शिखर धवन, जो कि ये दोनों बल्लेबाज पिछले मैच में न्यूजीलैंड के खिलाफ कुछ खास नहीं कर पाए थे और इस मैच में जबरदस्त वापसी करना चाहेंगे। अगर बात की जाए नंबर 3 की, तो नंबर 3 पर होंगे विराट कोहली, जो कि ये 1 डाउन की बैटिंग करेंगे, जबकि नंबर 4 पर होंगे KL Rahul. तो इसके बाद नंबर 5 पर होंगे हार्दिक पांड्या, टीम इंडिया के जबरदस्त ऑलराउंडर, जबकि नंबर 6 पर होंगे महेंद्र सिंह धोनी, भारतीय टीम के जबरदस्त विकेट कीपर बल्लेबाज, जबकि नंबर 7 पर होंगे दिनेश कार्तिक। तो इसके बाद नंबर 8 पर होंगे केदार जाधव, जबकि नंबर 9 पर होंगे विजय शंकर, बेहतरीन ऑलराउंडर, जबकि नंबर 10 पर होंगे रविंद्र जडेजा, जो कि पिछले मैच में काफी शानदार बल्लेबाजी की थी। तो इसके बाद नंबर 11 पर होंगे भुवनेश्वर कुमार। दोस्तों ये रही भारतीय टीम की बैटिंग लाइनअप। अगर हम बात करें गेंदबाजी लाइनअप की, तो कुछ इस तरह से होने वाली है भारतीय टीम की गेंदबाजी लाइनअप।
जो कि नंबर 1 पर होंगे भुवनेश्वर कुमार, नंबर 2 पर होंगे मोहम्मद शमी, नंबर 3 पर होंगे जसप्रीत बुमराह, जो कि ये भारतीय टीम के 3 के 3 ही तेज गेंदबाज खेलते हुए दिखाई देंगे इस मैच में। तो इसके बाद नंबर 4 पर होंगे कुलदीप यादव चाइनामैन स्पिनर, जबकि नंबर 5 पर होंगे युजवेंद्र चहल जबरदस्त लेग स्पिनर, जबकि नंबर 6 पर होंगे हार्दिक पांड्या। तो इसके बाद नंबर 7 पर होंगे जडेजा। तो गाइस ये रहे भारतीय टीम को वो खिलाड़ी जो बांग्लादेश के खिलाफ इस मैच में खेलेंगे। आपको बता दूं कि पिछले मैच में न्यूजीलैंड के खिलाफ टीम इंडिया सिर्फ 13 ही खिलाड़ियों के साथ मैदान पर उतरी थी, जो कि केदार जाधव, तो वहीं विजय शंकर को टीम में शामिल नहीं किया गया था, क्योंकि दोस्तों जहां विजय शंकर पहले वार्म अप मैच से पहले प्रैक्टिस कर रहे उनके दाएं हाथ में चोट लग गई थी, इंजर्ड थे, जिसके चलते वो नहीं खेल पाए थे। लेकिन अब वो 100% फिट हैं, कोई भी इंजरी नहीं है, ऐसे में इस मैच में उन्हें खेला जा सकता है। तो वहीं केदार जाधव भी आईपीएल में इंजर्ड हो गए थे, लेकिन World Cup स्टार्ट होने से काफी टाइम पहले ही फिट हो गए थे। लेकिन यहां पर पहले प्रैक्टिस मैच में टीम इंडिया ने इन पर कोई भी रिस्क नहीं उठाया था और उम्मीद है कि इस मैच में शायद खिलाया जा सकता है। अगर नहीं खिलाया जाएगा तो वही सेम टीम होने वाली है इस मैच में भी।